नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से CSE एजुकेशन में। आज है 8 सितंबर और 8 सितंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस हम इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा का प्रमुख सचिव किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है आईएएस नीतीश्वर कुमार, मनोज कुमार, राहुल सचदेवा या फिर अनमोल त्यागी। और सही आंसर है नीतीश्वर कुमार हैं। ये उत्तर प्रदेश कैडर के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी रहे हैं और वर्तमान में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीआई में सदस्य सचिव नीतीश्वर कुमार को जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा का प्रमुख सचिव नियुक्त किया गया है। नीतीश्वर कुमार जी जब मनोज सिन्हा जी रेल रेल राज्य मंत्री थे तब भी उनके ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी रह चुके हैं और उससे पहले जब मनोज सिन्हा गाजीपुर के सांसद थे तब नीतीश्वर कुमार उस ज़िले के सीडीओ थे, तो पहले भी साथ में काम कर चुके हैं ये दोनों। दूसरा क्वेश्चन है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस कब मनाया जा रहा है? ये आप इम्पोर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ये पहली बार हो रहा है। और इसका ऑप्शन है 2 सितंबर, 4 सितंबर, 7 सितंबर और 6 सितंबर। सही आंसर है 7 सितंबर को यह प्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस 7 सितंबर, 7 सितंबर को ये मनाया गया। और प्रकाश जावड़ेकर जो हैं केंद्रीय पर्यावरण मंत्री, इन इन्होंने नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर एक वेबिनार की अध्यक्षता की और इस अध्यक्षता में लगभग 28 राज्यों और 8 केंद्र शासित प्रदेशों के शहरी विकास विभाग और पर्यावरण विभाग के प्रमुख सचिव भी शामिल हुए। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 19 दिसंबर 2019 को यह प्रस्ताव पारित कर 2020 से प्रत्येक वर्ष 7 सितंबर को नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु अंतर्राष्ट्रीय दिवस के तौर पर मनाने का फैसला किया था और ये इसीलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, आप याद रख सकते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन है, शिक्षा दिवस, शिक्षक दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? और ये आपको सबको पता होगा, फिर भी हम चलिए आगे पढ़ते हैं इसके बारे में और भी जानकारी देंगे लोगों को जिनको नहीं पता है। 5 सितंबर, 15 अक्टूबर, 12 सितंबर और 10 जनवरी। सही आंसर है 5 सितंबर। और कई बच्चों ने हमें इसकी शुभकामनाएं दी थी, उसको उन्हें धन्यवाद। और यह जो शिक्षक दिवस है वो हमारे दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती पर 5 सितंबर को मनाया जाता है हर साल। और 5 सितंबर 1888 में उनका जन्म हुआ था। शिक्षक दिवस का उद्देश्य किसी व्यक्ति के जीवन को आकार देने में सभी शिक्षकों के योगदान को महत्व देना है। और इस दिन स्कूलों में छुट्टी नहीं होती है, स्कूलों में स्कूल जाना पड़ता है और बच्चे लोग शिक्षकों के लिए शिक्षक दिवस मनाते हैं इस दिन।
चौथा क्वेश्चन है, किस देश के वित्त मंत्री और संचार मंत्री युवराज खाटीवाड़ा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? ऑप्शन है चीन, रूस, बांग्लादेश और नेपाल। सही आंसर है नेपाल के ये वित्त मंत्री और संचार मंत्री भी हैं युवराज खाटीवाड़ा, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। वहाँ के जो प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली को इन्होंने इस्तीफा दिया अपना, और जो कि चार सितंबर का देर रात स्वीकार भी कर लिया गया। और युवराज खाटीवाड़ा जो कि सेंट्रल बैंक ऑफ नेपाल के पूर्व गवर्नर भी रहे हैं। पांचवा क्वेश्चन है, ब्रिक्स खेल 2021 की मेजबानी निम्न में से किस देश को सौंपी गई है? और ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आप इसको भी नोट करिएगा। ब्रिक्स खेल इस साल 2021 में, जो अगले साल, किस देश को इसकी मेज़बानी सौंपी गई है? ऑप्शन है नेपाल, रूस, भारत और जापान। और सही आंसर है भारत। हमारे देश को ये मेज़बानी मिली ब्रिक्स खेल की 2021 के। और ब्रिक्स का जिन लोगों को नहीं पता है उनका फुल फॉर्म मैं बता दूं, बी आर आई सी एस, ये इसका फुल फॉर्म है। ब्राज़ील, रूस, भारत मतलब इंडिया, चाइना और दक्षिण अफ्रीका, ये पांचों देश से मिलके ब्रिक्स बनता है। और अब जो खेल मंत्री है हमारे किरण रिजिजू, इन्होंने ये घोषणा की है कि ये ब्रिक्स खेल हमें इंडिया को अगले साल कराने का मौका मिला है। और ब्रिक्स खेल जो खेलो इंडिया गेम्स होते हैं, खेलो इंडिया 2021 के साथ ही होंगे एक ही जगह, ताकि जो खेलो इंडिया जो युवा गेम्स होते हैं, युवाओं को बढ़ावा देने के लिए खेलो इंडिया गेम्स होते हैं हमारे इंडिया में, और उन्हें ब्रिक्स खेल के द्वारा जो आयोजन होगा वहाँ पे सीखने को मिले और एक ही जगह ये आयोजित किए जाएंगे। छठा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने तमिलनाडु के किस जिले को राज्य का पूरी तरह डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला पहला जिला घोषित किया है? ऑप्शन है विरुधुनगर, करूर, कांचीपुरम और कृष्णगिरी। सही आंसर है विरुधुनगर। केंद्र सरकार ने तमिलनाडु के विरुधुनगर जिले को राज्य का पूरी तरह डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला, पूरा मतलब डिजिटल बेस्ड यह अर्थव्यवस्था वाला जिला घोषित किया है। और यहाँ बड़ी संख्या में लघु और मध्यम उद्योग मतलब एम एस एम ई, विशेषकर आतिशबाजी और संबंधित क्षेत्र के उद्यम हैं। और यहाँ स्थापित सभी औद्योगिक इकाइयाँ और व्यावसायिक प्रतिष्ठान नकदी रहित लेन देन के, मतलब डायरेक्ट जो हम यूपीआई से पेमेंट करते हैं उसके तरीक़ों से इस्तेमाल कर रहे हैं। सातवां क्वेश्चन है, जीवन बीमा कंपनी बजाज अलियांस ने किस अभिनेता को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन है आयुष्मान खुराना, सलमान खान, अजय देवगन और सनी देओल। सही आंसर है आयुष्मान खुराना। और यह जो बजाज अलायंस है ये प्राइवेट कंपनी है जो लाइफ इंश्योरेंस का भी इनका एक पोर्टफोलियो है, एक सेक्शन है। और इसमें आयुष्मान खुराना को खुराना को उन्होंने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है।
और ब्रांड एम्बेसडर के रूप में इसके उत्पादों के साथ साथ Bajaj Allianz life insurance company limited की डिजिटल सेवाओं का प्रचार करेंगे आयुष्मान खुराना। आयुष्मान खुराना भारतीय टेलीविज़न एंकर होने के साथ साथ फिल्म अभिनेता और गायक भी हैं। आपने कई इनकी फिल्में देखी होंगी, अलग कैरेक्टर निभाते हैं ये अपनी हर फिल्म में। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में तुर्की ने पूर्वी भूमध्य सागर में किस देश द्वारा एक नौसैनिक अभ्यास के आयोजन की घोषणा की है? ऑप्शन है बांग्लादेश, रूस, नेपाल और पाकिस्तान। सही आंसर है रशिया, रूस। वर्तमान में पूर्वी भूमध्य सागर क्षेत्र में ऊर्जा संसाधनों की खोज करने के अधिकार को लेकर तुर्की और इसके तटीय पड़ोसी ग्रीस, जो पड़ोसी देश हैं ग्रीस और साइप्रस, इनके बीच तनाव की स्थिति बन गई है। और तुर्की की तरफ से जारी नौवहन नोटिस के अनुसार इस रूसी नौसैनिक अभ्यास का आयोजन 8 से 22 सितंबर और 17 से 28 सितंबर के बीच भूमध्य सागर के क्षेत्रों में किया जाएगा। और टर्की की यह घोषणा अमेरिका के उस बयान के बाद आई है जिसमें उसने साइप्रस पर लगे 33 वर्ष पुराने हथियार प्रतिबंध को आंशिक रूप से हटाने की घोषणा की है। नवा क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने निम्न में से किसको बैंक का प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ, एमडी और सीईओ बनाए जाने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है? ऑप्शन है मुरलीधर मुरली रामकृष्णन, राहुल सचदेवा, अनिल त्यागी और मो, मोहन कुमार। सही आंसर है मुरली रामकृष्णन। ये आरबीआई ने अभी मुरली रामकृष्णन को बैंक का प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ बनाए जाने का एक मंजूरी दी है और उनकी नियुक्ति 1 अक्टूबर से प्रभावी होगी। रामकृष्णन 30 मई 2020 को आईसीआईसीआई बैंक के से वरिष्ठ महानिदेशक के रूप में सेवानिवृत्त हुए हैं, मतलब रिटायर हुए हैं। वे 1 जुलाई 2020 को साउथ इंडियन बैंक के सलाहकार बने। आरबीआई ने 1 अक्टूबर 2020 से 3 साल के लिए बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में मुरली रामाकृष्णन की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। दसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2019 की रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब और आंध्र प्रदेश। दोस्तों ये क्वेश्चन आपका क्वेश्चन है और इसका सही आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में रोज की तरह बताइएगा। और आज का यह वीडियो हम यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।